Hello friends, ITI technical zone में आपका स्वागत है। मैं vinod Jangra एक नए टॉपिक और नए अपडेट के साथ। ये अपडेट काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि रेलवे के अंदर अप्रेंटिसशिप के अंदर काफ़ी मात्रा के अंदर वैकेंसियाँ निकली हुई है। वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, क्योंकि रेलवे के अंदर अप्रेंटिस करना काफ़ी महत्वपूर्ण है और आप अपने कैरियर बना सकते हो। तो उसके पीछे क्या कारण रहेगा, जैसे मान लीजिए रेलवे के अंदर सौ वैकेंसियाँ निकली हुई है, उसमें से बीस प्रतिशत जो वैकेंसियाँ रहेगी वो रेलवे से जो विद्यार्थी अप्रेंटिस करते हैं उनके लिए बीस प्रतिशत आरक्षण कंपलसरी कर दिया गया है। यानी सौ में से बीस विद्यार्थी जिन्होंने रेलवे से अप्रेंटिस किया है उन्हीं विद्यार्थियों को लगाया जाएगा, उन्हीं विद्यार्थियों का अलग से कंपटीशन रहेगा। तो इसलिए रेलवे से जो अप्रेंटिस विद्यार्थी ज़रूर करें जो आईटीआई किए हुए हैं, कोशिश करिए, हो सकता है कि आपका उसमें सिलेक्शन हो जाए और आपका भविष्य भी संवर सकता है। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं रेलवे की वैकेंसी कहाँ निकली हुई है। ये देखिए, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे के अंदर ये जॉब आपकी निकली हुई है। इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ और वहाँ से अपना ये पूरी जानकारी है, पूरी पीडीएफ फाइल है, वो डाउनलोड कर सकते हो। क्योंकि ये जो फॉर्म जो आपका रहेगा वो ऑफलाइन है, ऑनलाइन नहीं है, और आपको ऑफलाइन ही फिलअप करके भेजना है। कैसे कैसे आपको करना है वो मैं इस चैनल के माध्यम से आपको, इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा। कितनी फीस रहेगी, कौन-कौन सी ट्रेड रहेगी, लास्ट डेट क्या है, वो हम स्टार्ट करते हैं बिना देरी से। तो ये देखिए यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ, सबसे पहले लास्ट डेट देख लेते हैं, इकतीस दस दो हज़ार उन्नीस इसकी लास्ट डेट रहेगी, यानी इकतीस अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है। लेकिन ये फॉर्म आपको ऑफलाइन भेजना है, तो यानी इकतीस से पहले पहले आपको फिलअप करके इसको भेजना है। मान लीजिए कि दो दिन आपको पहुंचने में भी आपकी डाक जो रहेगी वो समय लगता है, तो आप कोशिश करिए कि सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस तारीख से पहले पहले इसकी रजिस्ट्री करवा दें, कोरियर न करवाएं, रजिस्ट्री करवानी है, ठीक है। तो लास्ट डेट क्या है आपकी, तो ये देखिए यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है इकतीस दस दो हज़ार उन्नीस। उसके बाद देख लेते हैं भी क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है इस फॉर्म के लिए। तो ये देखिए यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में क्या है, एक तो जो टेंथ है, टेंथ के अंदर आपके पचास प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए, पचास प्रतिशत से कम है तो ये विद्यार्थी वो फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। दूसरा ये देख लेते हैं, इसके अंदर एस सी वी टी और एन सी वी टी दोनों विद्यार्थी अप्लाई कर सकते हैं, स्टेट लेवल वाले भी और नेशनल लेवल वाले भी, ठीक है। उसके बाद में इसमें एज लिमिट भी इन्होंने रखी हुई है, यानी चौबीस साल वाले विद्यार्थी हैं जिसकी उम्र चौबीस साल हो चुकी है, कब तक काउंट करेंगे ये, अठारह नौ दो हज़ार उन्नीस तक काउंट करेंगे। जिन विद्यार्थियों की चौबीस साल पूरी हो चुकी है, यानी जनरल कैटेगरी के अंदर अपने को कितनी उम्र चाहिए, चौबीस साल। उसके बाद ओबीसी और एसटी के लिए पाँच साल है, ये देखिए पाँच जोड़ देंगे हम चौबीस में। और एसटी जो विद्यार्थी रहेंगे, जो यानी सॉरी ओबीसी, ओबीसी के लिए तीन साल की रहेगी, कितने साल की, तीन साल की ओबीसी के लिए है, और एसटी एसटी के लिए कितनी है, पाँच साल की, ठीक है। तो ये देखिए पूरा जो आरक्षण हमें गवर्नमेंट जॉब में मिलता है वो पूरा का पूरा इन्होंने दिया हुआ है, क्योंकि एक्स सर्विसमैन की इंडिपेंडेंट जो विद्यार्थी है उनके लिए भी इसमें आरक्षण रखा हुआ है, ठीक है। तो ये देखिए एक्स सर्विस मैन का आ गया। यहाँ पे देखिए सिलेक्शन जो कैसे कैसे करेंगे उसके लिए इन्होंने बताया है, क्योंकि आपका जो टेंथ के जो मार्क्स हैं वो काउंट करेंगे और आईटीआई का जो सर्टिफिकेट रहेगा उसमें जो परसेंटेज जो रहेगी उन दोनों को काउंट करने के बाद ही आपकी मेरिट निकलेगी। ना इसमें कोई टेस्ट है ना कोई इंटरव्यू है, ठीक है। आपके टेंथ के और आईटीआई के दोनों के मार्क्स जोड़ने के बाद में जो मेरिट बनती है उसके अनुसार ही आपका सिलेक्शन करेंगे। आगे देख लेते हैं, क्योंकि काफ़ी बड़ी ये वीडियो नए बन जाए इसलिए मैं आपको जो जो मेन मेन कंडीशन है वो बता रहा हूँ भी कौन कौन सी है। तो इसमें छः जोन इन्होंने दिए हैं। छः जोन के अंदर कौन कौन सी वैकेंसी है, ये टोटल ये वैकेंसी यहाँ देखिए पच्चीस सौ नब्बे वैकेंसी, काफ़ी अधिक मात्रा में ये वैकेंसी दी हुई है। तो ये देखिए आप शॉर्ट स्क्रीन भी इसका ले सकते हो कौन कौन सी जगह पर कितनी वैकेंसी है, और जो विद्यार्थी एक जोन के अंदर ही अप्लाई कर सकता है, ये नहीं है कि भी दो तीन जोन में अप्लाई कर दें, आपका फॉर्म है वो कैंसिल हो सकता है। एक जोन जो चुन लीजिए, आपके कौन सा नियर पड़ता है उसके अनुसार ही हम उसमें अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं आगे। ये इन्होंने ट्रेड बताई हुई है। मोस्टली जो पॉपुलर जो ट्रेड है वो इसके अंदर रखी हुई है। मैक्सिमम सारी ट्रेडें हैं लगभग, जैसे वेल्डर है, फिटर, इलेक्ट्रिशियन, आरएसी, वायरमैन, ठीक है, मैसन, पेंटर, ठीक है, कारपेंटर, वेल्डर, ये सारी तमाम ट्रेडें इसके अंदर दी हुई है और अच्छी मात्रा के अंदर ये वैकेंसियाँ रखी हुई है। यानी एक यानी वन ईयर की आपकी ये ट्रेनिंग रहेगी, यानी अप्रेंटिस जो है वो एक साल की रहेगी। अब बात करेंगे हम फीस की, कितनी फीस किस विद्यार्थियों को पे करनी है, ठीक है ना। ये टोटल वैकेंसियाँ दी हुई है, पच्चीस सौ नब्बे वैकेंसियाँ total, S C, S T, O B C सभी की इन्होंने बता दी है, ठीक है। उसके बाद में ये देखिए यहाँ पे, यानी जो विद्यार्थी हैंडीकैप्ड हैं, ठीक है ना, चालीस परसेंट का उनका अगर सर्टिफिकेट बना हुआ है, जो विद्यार्थी हैंडीकैप्ड है और उनका चालीस प्रतिशत का सर्टिफिकेट बना हुआ है, उनके लिए भी इन्होंने अलग से अप्रेंटिसशिप की वैकेंसियाँ रखी हुई है, तो वो विद्यार्थी भी अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। हाउ टू अप्लाई के अंदर देख लेते हैं भी कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है, क्योंकि ये ऑफलाइन जो फॉर्म होता है, क्योंकि ऑनलाइन में तो वो बता देता है भी आपकी गलतियाँ कहाँ पे है, लेकिन ऑफलाइन जो आप फॉर्म फिलअप करोगे तो उसमें काफ़ी आपको हर एक चीज़ को अच्छी तरह बारीकी से आपको देखना होगा और कटिंग उसमें एक परसेंट भी नहीं करनी है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है, इन्होंने बताया है, यानी one candidate can apply only one unit, यानी एक ट्रेड के लिए और एक ही यूनिट में आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। आपने कभी भी ऑफलाइन का फॉर्म भरा होगा, वो ए फोर का पेपर मिलता है, इसके अंदर लास्ट के अंदर मैं अपने पीडीएफ के अंदर भी आपको प्रोवाइड करवा दूँगा फॉर्म, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो, या दुकान के ऊपर जाओगे तो आपको पता है कि एक फॉर्म मिलेगा, उसके पास आपको दो अलग से लिफाफे मिलेंगे। देखिए ये देखिए सेल्फ अटेस्टेड आपको करना है, इसमें एक लिफाफा अलग से लेना, उसके ऊपर पाँच रुपये की टिकट लेके साथ में आपको डालना है। और एस सी एस टी जो कैंडिडेट हैं उनको ये ज़रूरी यानी टिकट लगाना कंपलसरी नहीं है। और मैं बता देता हूँ जनरल कैटेगरी जनरल और ओबीसी, ओबीसी उनके लिए फ़ीस कितनी रहेगी आपकी? सौ रुपये, ठीक है। एससी और एसटी के लिए, एससी और एसटी और वुमेन कैंडिडेट के लिए कोई किसी तरह की कोई फ़ीस नहीं रखी हुई है, ठीक है ना। जर्नल और ओबीसी का जो विद्यार्थी हैं उनके लिए सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे कैसे कैसे क्या करना है। पोस्टल ऑर्डर आता है, यानी इंडियन, यानी पोस्टल ऑर्डर, आईपीओ जिसको बोलते हैं, इंडियन पोस्टल ऑर्डर, कितने रुपए का है वो डाकखाना से ले सकते हो आप, यानी सौ रुपये का वो आप ले लेना, या फिर बैंक ड्राफ्ट भी आप सौ रुपये का लेकर उसमें किसी तरह की कोई गलती न हो, ठीक है ना। फीस जब हम पे कर रहे हैं इसमें क्लियर लिखा हुआ है कैसे पेएबल ऐड करना है। जीपीओ जैसे उसके अंदर ये दिया हुआ है उसके अंदर वही चीज़ डालनी है, जैसे जीपीओ गुवाहाटी, ठीक है ना, उसके अंदर यही आपको डालना है जो इस फॉर्म के अंदर दिया हुआ है, जो कंडीशन है वो अच्छी तरह आपको फिलअप करना है। कुछ विद्यार्थियों को ये डाउट रहता है कि भी जैसे मान लो अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं, जैसे है हरियाणा है, पंजाब है, उत्तर प्रदेश है या फिर राजस्थान है, जो नियर अबाउट है, क्योंकि जैसे मैं हरियाणा की आपको बता देता हूँ, क्योंकि वहाँ पे ओबीसी, ओबीसी का सर्टिफिकेट अलग बनता है। किन विद्यार्थियों को बनता है? जो बीसी ए के अंदर है या फिर बी के अंदर है, बीसी ए में है और बीसी बी में है, उनका अलग से ओबीसी का एक सर्टिफिकेट बनेगा। वो अगर लगाते हैं तब हमें बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज हम जनरल में काउंट होंगे। अगर हमने ओबीसी कर दिया है और सर्टिफिकेट हम बीसीए का लगा रहे हैं या बीसीबी का लगा रहे हैं तो हमारा जो फॉर्म है वो कैंसिल हो जाएगा। तो ये बारीकी सी हैं, ये हमें इन चीज़ों को एक एक को देखना होगा। तो ये आगे देखिए यहाँ पे पूरा क्लियर इन्होंने बताया हुआ है कैसे कैसे हैं। लास्ट डेट एक बार फिर मैं बता देता हूँ, इन्होंने बार बार ये जिक्र कर रहे हैं कि लास्ट डेट ये आपकी रहेगी, क्योंकि इकतीस दस दो हज़ार उन्नीस तक यानी पाँच बजे तक आपकी जो डाक है वो पहुंच जानी चाहिए। इकतीस दस दो हज़ार उन्नीस यानी शाम को पाँच बजे तक आपकी डाक है पहुंच जानी चाहिए। अगर आप देरी होती है तो आपका रिजेक्ट फॉर्म हो जाएगा, यानी आपको दो दिन डाक पहुंचने में लगता है समय, तो ये जो फॉर्म आप फिलअप करके भेजोगे अट्ठाईस या उनतीस तारीख को हंड्रेड परसेंट आप उसकी रजिस्ट्री करवानी होगी। तो ये देखिए बिल्कुल पूरा का पूरा इन्होंने बताया हुआ है कैसे कैसे आपको करना है। अब मैं आपको फॉर्म दिखा देता हूँ, इस तरह का ये फॉर्म रहेगा, बिल्कुल ईजी तरीके से है। एक या दो दिन में जल्द से जल्द मैं आपको फॉर्म कैसे फिलअप करना है एक वीडियो प्रोवाइड करवा देता हूँ, खुद भर के इसको अच्छी तरह उसका शॉर्ट स्क्रीन लेके भी आप उसमें अपना फॉर्म भर सकते हो। वैसे ईजी तरीके से इन्होंने बताया है, इस तरह का आपका एक फॉर्म रहने वाला है, ठीक है ना। तो प्रिय विद्यार्थियों ये पूरा फॉर्म मैंने बता दिया है कैसे कैसे। ये देखिए आईपीओ के लिए, ये देखिए यहाँ पे जो दिखा हुआ है, यहाँ पे बैंक ड्राफ्ट का नंबर या आईपीओ का जो नंबर रहेगा वो आपको यहाँ पे करना होगा। ऊपर देखिए टेंथ और टेक्निकल, यानी कोशिश करिए कि ज़्यादा सर्टिफिकेट, कोई बच्चा बीए ले रखे है, किसी ने एमए कर रखी है या डिप्लोमा करा है, उनका किसी प्रकार का कोई बेनिफिट नहीं देंगे। ओनली आईटीआई का सर्टिफिकेट लगाइए और दसवीं का सर्टिफिकेट लगाइए।
ठीक है, तो ये पूरा पूरा फिलअप ये है, आपको ऐसे करके इसमें फॉर्म को कंप्लीट करना है। आईटीआई और टेंथ जो रहेगी आपकी उसके अनुसार ही आपकी वो मेरिट निकालेंगे। तो ये वीडियो मैंने आपको वीडियो में बता दिया है कि कैसे कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है, क्या क्या आपको जानकारियाँ वो पूरी मैंने दे दी हैं। तो जो विद्यार्थी आईटीआई कर रहे हैं, तमाम ट्रेडें इसके अंदर दी हुई है, तो अपने दोस्तों दोस्तों के साथ भी ये अपनी ये जो वीडियो मैंने बनाई है ये शेयर कर दें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ comment करना, लाइक करना और बेल आइकॉन के भी बटन को प्रेस कर देना। और नेक्स्ट वीडियो के लिए आपको तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।